Hey guys welcome back to my channel. और कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे। तो ये मैं आ गई हूँ बॉम्बे मार्केट और ये आज का क्लिप नहीं है, ये मैं थर्ड ऑफ़ मई को गई थी। और मैं गाइस बताना चाहूँगी कि मैं बहुत बिज़ी थी, इस वजह से वीडियो नहीं डाल पा रही थी। काफ़ी टाइम हो चुका है कि मैं अपने चैनल पे वीडियो नहीं और एक्टिव नहीं थी। उसका रीज़न यही था कि मैं एक शादी में व्यस्त थी और ये शादी थी मेरे देवर की, अपने सगे देवर की। तो ये हम लोग न्यू बॉम्बे मार्केट आए हुए हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ें मैंने परचेज़ की है तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ, लेकिन मैं आपको कपड़े इस वीडियो में नहीं दिखा पाऊँगी कि मैंने क्या परचेज़ किया है। इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊँगी। तो हम लोग काफ़ी कुछ ढूंढते हुए ये कुछ शॉप में गए हैं, तो वहाँ का क्लिप है। और मैंने अपने लिए कुछ डेली यूज़ के कपड़े भी लिए, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से बताया ही था कि मेरे घर में कुछ प्रॉब्लम था, जिसकी वजह से मैं एक साल से कपड़े नहीं ले पा रही थी डेली यूज़ के। तो वो मैं यहाँ पे ले रही हूँ सूट वगैरह, जो कि मैं सिलवा नहीं पाऊँ करके रेडीमेड ले रही हूँ घर में पहनने के लिए। तो ये सब चीज़ें मैं आपको बाद में ही दिखा पाऊँगी। और अब उसके बाद हम लोग आ गए हैं जो टेक्सटाइल मार्केट है ना वहाँ पे। लेकिन यहाँ पे लेकिन यहाँ आना बेकार ही रहा, क्योंकि यहाँ पे होलसेल मार्केट है ये। आप एक एक पीस नहीं ले सकते, रिटेल मार्केट नहीं है। सिर्फ ले दे के एक मुझे शॉप मिला जहाँ पे हम लोगों को रिटेल प्राइस में कपड़े अवेलेबल मिले और अच्छा खासा मिल गया वहाँ कपड़ा। जैसे कि लहंगा वगैरह लेना था मुझे अपने लिए स्टाइलिश और रिधिमा के लिए। तो मैं इस वीडियो में आप लोगों को कपड़े क्लोथ जो मैंने लिए हैं वो नहीं दिखा पाऊँगी, बाद में ही मैं कुछ वीडियो बना के आपको दिखा पाऊँगी, वो भी कुछ ही कपड़ों के, क्योंकि मेरे जब मैं वीडियो बनाऊँगी उस टाइम में काफ़ी कुछ यूज़ हो चुका होगा। तो जितना पॉसिबल होगा मैं बाद में आपको वीडियो बना के दिखा दूँगी। और यहाँ पे एक ही शॉप था जहाँ पे मैंने और रिधिमा के लिए, मेरे लिए और रिधिमा के लिए क्लोथ्स ले पाए हम लोग। उसके बाद हम लोग घर वापस आ गए और हमें रुद्र और हस्बैंड के लिए नहीं देख पाया यहाँ पे कुछ भी। तो हम लोगों ने सोचा है कि कुछ मान्यवर और रेमंड्स वगैरह में जाके देख लेंगे नेक्स्ट डे। तो हमने उसके लिए सोचा और हम घर वापस आ गए। बस मेरे लिए और रिधिमा के लिए ही कुछ कपड़े ले पाए हम लोग।
Hey guys welcome back to my channel और कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे। और लास्ट आपने जो देखा क्लिप वो था हमारा मार्केटिंग का। और अभी हम लोग जा रहे हैं bhilai. तो अभी जाएंगे हम लोग ट्रेन से। तो ट्रेन से हम लोग महाराष्ट्र तक जाएंगे, बॉम्बे तक। फिर वहाँ से फ़्लाइट है हमारी। तो शाम तक हम लोग पहुँच जाएंगे अपने <laughs> घर। तो चलिए आप लोग हम लोग के साथ बने रहिए। और देखा लगेज बहुत सारा हो गया है क्योंकि शादी में जा रहे हैं। और वहाँ से मैंने क्या-क्या परचेज़ किया था वो भी मैंने आपसे नहीं दिखा पाई। और इतना बिज़ी थी कि मैं काफ़ी मार्केट गई, बहुत सारे मार्केट घूम के आई, लेकिन आप लोगों को कुछ दिखा नहीं पाई। चलिए पहनते रहेंगे तो दिखता रहेगा क्या-क्या हमने ख़रीदा है, क्योंकि इतना टाइम नहीं था, आप लोग भी समझ सकते हो, क्योंकि शादी वगैरह में बहुत इंसान बिज़ी हो जाता है। तो चलिए अभी चलते हैं, रास्ते में आपको कहाँ कहाँ कैसे कैसे जा रहे हैं वो सारा चीज़ हम दिखाते हुए जाएंगे, ठीक है? एंजॉय करिए।
लगेज बहुत ज़्यादा हो गया था, लेकिन क्या करें, अब शादी में जाना है तो उतना तो हो ही जाएगा। और हम लोग निकल गए स्टेशन के लिए।
मैं आप लोगों को ज़्यादा कुछ नहीं दिखा पाऊँगी। इसके बाद हम लोग ट्रेन से वन ओ क्लॉक तक हम लोग पहुंच गए थे बॉम्बे स्टेशन। तो देखिए हमारा लगेज इतना ज़्यादा है कि हमें आ, ये गाड़ी करना पड़ा क्योंकि बहुत ज़्यादा लगेज था। उसके बाद हम लोगों ने सोचा कि चलो बॉम्बे आए हैं और काफ़ी टाइम हो गया महाराष्ट्र छोड़े हुए, तो हम लोग थोड़ा वहाँ का समुद्री मछली का कुछ आ, वो टेस्ट लें। तो एक होटल में आके हम लोगों ने लंच किया। तो सी फूड का अच्छा मज़ा लेने के बाद हम लोगों का जो बोर्डिंग था वो फोर फोर ओ क्लॉक को था और हमें फटाफट निकलना था। तो तीन बजे तो हम लोग होटल में ही थे। उसके बाद हम लोग फटाफट यहाँ से निकल के पहुँच गए और फिर हमारा जो टेक ऑफ का टाइम था वो था फाइव ओ क्लॉक और फाइव ओ क्लॉक को हम लोग टेक ऑफ हुए। एकदम शार्प सेवन ओ क्लॉक हम लोग raipur एयरपोर्ट पहुंच गए थे। और raipur एयरपोर्ट पे पहुंचते ही हम लोगों को बहुत अच्छा लगा और इतना एंजॉय किए ना ये जर्नी कि हम लोग मतलब काफ़ी टाइम बाद कोविड के इतने वो होने के बाद काफ़ी टाइम बाद हम लोग एक साथ पूरी फैमिली इतना अच्छा एंजॉय करते हुए जर्नी गए और अच्छा लगा। और उसके बाद हम लोग आगे का जो है मैं आप लोगों को जो वीडियो है दूसरे वीडियो में आपको शेयर करूँगी। मे बी आपके पास अभी वीडियो जो आएगी वो आगे की भी हो सकती, क्योंकि कुछ वीडियो मेरी पड़ी हुई है, आ, मेरे पब्लिश नहीं किया है मैंने। तो चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करते, क्योंकि मैं पहुंच चुकी हूँ अपने डेस्टिनेशन में और मैं बहुत एंजॉय कर रही हूँ। और आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। और मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट अच्छे वीडियो और ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.